हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे alsi ki pinni. सर्दी के मौसम में alsi ki pinni खाने में तो अच्छी लगती ही है, लेकिन खाने के साथ साथ इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। जैसे सर्दी के मौसम में एक से दो पिन्नी दिन में खाने से हमारा शरीर सर्दी और जुकाम से बचा रहता है, क्योंकि अलसी की तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दी के मौसम में इसे खाने से हमारे शरीर को गर्मी मिलती है और हमारा शरीर तंदुरुस्त रहता है। आज हम alsi ki pinni बहुत ही ईजी वे से बनाएँगे। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें एक चम्मच desi ghee डालेंगे। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें एक cup kaju और एक cup badam पाकर इसको रोस्ट करेंगे। पाँच से सात मिनट रोस्ट करने के बाद आप देख सकते हो कि काजू और बादाम का कलर इस तरह का थोड़ा सा ब्राउनिश कलर में आ चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर से हम कढ़ाई में एक चम्मच desi ghee डालेंगे और इसमें एक कप मगज़ डालेंगे और मगज़ को भी हम लो फ्लेम पर ब्राउन होने तक भूनेंगे। ब्राउन होते ही इनको भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स इस पिन्नी में इसी तरीके से घी रोस्ट कर कर डाल सकते हो। अब हम गैस पर एक तवा रखेंगे और लो फ्लेम पर इसको गर्म करेंगे। तवे के गर्म होते ही इस पर एक चौथाई कप sonff डालेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको हल्का रोस्ट करेंगे। इस तरीके से sonff को तवे पर रोस्ट करने से sonff का टेस्ट पिन्नी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। इस प्रोसेस को सिर्फ एक से दो मिनट ही लगेंगे। जैसे ही ये रोस्ट हो जाए इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और अपने रोस्ट किए हुए सारे ही ड्राई फ्रूट्स को इसमें ग्राइंड कर लेंगे। जैसे कि हमने पहले काजू और बादाम को पीसकर इसका एक पाउडर तैयार कर लिया है और इस पाउडर को हम एक बड़े से बर्तन में डाल देंगे। आप अपनी पसंद से ड्राई फ्रूट्स को मोटा या फिर बारीक पीस सकते हो। मगज को भी हम इसी तरीके से पीस लेंगे और पीसने के बाद उसी बर्तन में डाल देंगे जिसमें हमने काजू और बादाम का पाउडर डाला था। इसके बाद हम sonff को भी ग्राइंड कर लेंगे और इसको भी सेम ही बर्तन में डाल देंगे। अब हम फिर से कढ़ाई लेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच desi ghee डालेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो रखेंगे। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें ढाई कप gehu ka atta डालेंगे। ये घर का नॉर्मल आटा है जिससे कि हम अपने घरों में रोटी बनाते हैं। और अब हम इस आटे को लगातार हिलाते हुए मीडियम फ्लेम पर तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाता। जैसे जैसे हम इसको रोस्ट करते जाएंगे आटे का कलर चेंज होता जाएगा। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि आटे का कलर कितना चेंज हो चुका है, लेकिन हमने इसका कलर बहुत अच्छे से ब्राउन करना है, क्योंकि अगर आटा थोड़ा भी कच्चा रह गया तो ये पिन्नी खाते टाइम हमारे मुंह में चिपकेगा, इसलिए हमको इसको अच्छे से ब्राउन करना पड़ेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आटा अब अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको एक थाली में निकाल लेंगे, अच्छे से फैला देंगे।
अब हम फिर से सेम कढ़ाई लेंगे और इसमें ढाई कप पिसी हुई अलसी डालेंगे। ये पिसी हुई अलसी ग्रोसरी स्टोर पर बहुत ही इजीली मिल जाती है। यहाँ पर हम ये खास ध्यान रखेंगे कि जितनी मात्रा में हमने आटा लिया था उतनी मात्रा में ही हमको अलसी लेनी है। जैसे कि हमने ढाई कप gehu ka atta लिया था, वैसे ही हम ढाई कप पिसी हुई अलसी लेंगे। यहाँ पर हमको ये पता होना चाहिए कि गेहूँ के आटे को भूनने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, लेकिन अलसी के पाउडर को भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता।
जब ये अच्छे से भुनेगी तो इसमें हल्की हल्की अलसी की खुशबू आनी शुरू हो जाएगी और इसका कलर भी थोड़ा सा पहले से चेंज हो जाएगा।
ये लीजिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब इससे ज़्यादा हम इसको ब्राउन नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा ब्राउन कर देंगे तो इसका टेस्ट कड़वा हो जाएगा। अब हम इसको भी उसी थाली में डाल देंगे जिसमें हमने पहले gehu ka atta डाला था और इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और साथ ही हम इसमें अपने पिसे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे जिनको कि हमने पहले ही ग्राइंड कर कर रखा हुआ था, और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम फिर से एक बड़े और मोटे तले वाली कढ़ाई लेंगे और इसमें ढाई कप desi ghee डालेंगे। यहाँ पर हमको खास ध्यान रखना है कि जितना हमने gehu ka atta और अलसी ली है उसी मात्रा में हमने यहाँ पर desi ghee लिया है। और लो फ्लेम पर हम desi ghee को अच्छे से मेल्ट करेंगे। यहाँ पर हम खास ध्यान रखेंगे कि गुड़ अच्छे से कुटा हुआ या फिर छोटे पीसेस में ही होना चाहिए। परफेक्ट पिन्नी बनाने के लिए हम यहाँ पर एक खास ध्यान रखेंगे कि हमको गेहूं के आटे, पिसी हुई अलसी, desi ghee और गुड़ की मात्रा एक समान ही रख, मतलब कि ये चारों चीज़ें हमें समान मात्रा में लेनी है और ड्राई फ्रूट्स की मात्रा हम अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। अब हम गुड़ और घी को अच्छे से मिलाएंगे और गुड़ को मीडियम फ्लेम पर ही घी में अच्छे से मेल्ट करेंगे। घी में गुड़ मेल्ट होना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि घी में गुड़ अच्छे से घुल चुका है और इसमें कोई भी गुड़ का पीस नहीं है। अब हम गैस फ्लेम बंद कर देंगे और अपना तैयार किया हुआ मिक्सचर सारा ही धीरे-धीरे करके इसमें डाल देंगे। ध्यान रखिए कि इसमें हमने एक ही साथ सारा मिक्सचर नहीं डालना है, थोड़ी-थोड़ी मात्रा में डालते हुए इसको साथ ही साथ हिलाते जाएंगे। चाशनी बहुत ही ज़्यादा गर्म है, इसलिए इस प्रोसेस को बड़ी ही ध्यान से कीजिए। इस प्रोसेस से पहले हमने गैस को बंद कर दिया था, बिल्कुल भी गैस को ऑन नहीं करेंगे, नहीं तो ये तले में चिपकने लगेगा। ये मिक्सचर अब अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब हम अपने हाथों से इसकी पिन्नी बनाना शुरू करेंगे। इस मेज़रमेंट से आपकी पिन्नी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हो। इस मेथड से बनी हुई पिन्नियाँ बहुत ही परफेक्ट बनती हैं। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी पहली पिन्नी बनकर तैयार हो चुकी है और इसी तरीके से हम सारी ही पिन्नियाँ बना लेंगे और हम इन पिन्नियों को एक महीने से भी ज़्यादा टाइम स्टोर कर कर खा सकते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने सारी ही पिन्नियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं।